हेलो बच्चों, आशा करता हूँ आप सभी अच्छी तरह से होंगे। चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं क्लास 7 का फर्स्ट चैप्टर और 1.1 एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन है, following numbers line shows the temperature in the degree Celsius at the different places on a particular day. किसी दिन भारत के अलग अलग शहरों का टेम्परेचर यहाँ पर दिया गया है नंबर लाइन की हेल्प से। तो आप नंबर लाइन देख पा रहे होंगे। अब हम इसके अकॉर्डिंग कुछ क्वेश्चंस भी दिए हुए हैं, वो पढ़ते हैं। First question, observe this number line and write the temperature of the places marked on it. तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे एक नंबर लाइन दी हुई है और उसमें डिफरेंट प्लेसेस के साथ उनके टेम्परेचर दिए हुए हैं। तो इन टेम्परेचर को पढ़ना कैसे है पहले हम वो देख लेते हैं और इसकी एक लिस्ट बनाएंगे, यही हमारे क्वेश्चन का आंसर होगा। देखिए, जैसे लाहौल स्पीति एक जगह का नाम है, ये हिमाचल प्रदेश में एक डिस्ट्रिक्ट है। तो इसका टेम्परेचर दिया हुआ है, हम उसे पढ़ते कैसे हैं वो समझिए आप। देखिए इस नंबर लाइन में ये 0 दिया हुआ है और कुछ प्लेसेस इसके राइट साइड दिए हुए हैं और कुछ प्लेसेस इसके लेफ्ट साइड दिए हुए हैं। राइट साइड हमेशा पॉजिटिव नंबर्स होते हैं और लेफ्ट साइड हमेशा नेगेटिव नंबर्स होते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले क्या करेंगे, इसकी मार्किंग करते हैं। जैसे कि ये लाहौल स्पीति है, इसके नीचे नंबर तो दिया नहीं है, तो उसकी मार्किंग हमें मालूम नहीं है। तो उसकी मार्किंग करने के लिए हम क्या करते हैं वो देखिए क्या करेंगे हम, ये जो 0 नंबर है इसके लेफ्ट में जाते हुए एक एक नंबर इसको मार्क करते जाएंगे। जैसे कि 0 के बाजू में ये जो लाइन है इसको -1 नंबर दे देंगे, इसको -2 मार्किंग दे देंगे, इसको -3, इसको -4, इसको -5 जो कि दिया है, ये -6 हो गया, ये -7 हो गया, ये -8 हो गया। यानी कि लाहौल स्पीति का जो टेम्परेचर है वो -8 हो गया। देखिए फिर से सुनिए क्या करना है, ये जो 0 दिया है उससे हम लेफ्ट साइड जाएंगे और मार्किंग करते जाएंगे। जैसे ये पहला पॉइंट है तो इसको क्या नाम दे देंगे, -1, फिर ये -2, ये -3, ये वाला -4, ये वाला -5 जो कि लिखा हुआ है। और यहाँ पर देखिए ये वाला क्या हो जाएगा, -6, ये वाला -7 और ये वाला -8। इसी पर लाहौल स्पीति लिखा हुआ है, यानी लाहौल स्पीति का जो टेम्परेचर है वो कितना हो गया, -8। ये 0 है, लेफ्ट साइड जा रहे हैं तो क्या हो गया यहाँ पे -1 और ये -2, तो श्रीनगर का टेम्परेचर क्या हो गया, -2। इसके बाद हम शिमला का टेम्परेचर रीड करेंगे, लेकिन वो जस्ट 5 के ऊपर लिखा हुआ है, तो इसका तो सीधा सीधा टेम्परेचर क्या हो गया, +5। शिमला का टेम्परेचर क्या हो गया, +5, क्योंकि वो 0 के राइट साइड है, तो इसका आंसर हो जाएगा +5। इसके बाद हम ऊटी का टेम्परेचर देखेंगे तो क्या करेंगे, हमें मार्किंग करनी पड़ेगी। इसी तरह से ये जो 10 लिखा हुआ है ये +10 हो जाएगा। इसके आगे हम काउंट कर लेते हैं, +11, +12, +13, +14। तो ऊटी का टेम्परेचर क्या हो गया? +14 हो जाएगा ऊटी का टेम्परेचर। आइए अब हम देखते हैं कि बेंगलोर का टेम्परेचर कैसे रीड करेंगे by the help of number line. तो देखिए क्या करेंगे, ये 20 लिखा हुआ है, इसके बाजू में देखिए ये वाला पॉइंट, इसका क्या वैल्यू हो जाएगी 21, ये 22, तो बेंगलोर का टेम्परेचर हो गया 22, वो भी पॉजिटिव क्योंकि वो ज़ीरो के राइट साइड है। तो बेंगलोर का टेम्परेचर कितना हो गया? +22 डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं डिफरेंट प्लेसेस का टेम्परेचर यहाँ पर दिया हुआ है। बेंगलोर का 22 डिग्री सेल्सियस, ऊटी का 14 डिग्री सेल्सियस, शिमला है 5 डिग्री सेल्सियस और श्रीनगर है -2 डिग्री सेल्सियस और लाहौल स्पीति है -8 डिग्री सेल्सियस। क्यों? क्योंकि ये दोनों प्लेस जो हैं वो ज़ीरो के लेफ्ट साइड थे, इसलिए इनका टेम्परेचर जो है वो माइनस में रहेगा। और जो बेंगलोर, ऊटी और शिमला वो ज़ीरो के राइट साइड थे, इसलिए इनका टेम्परेचर जो है वो पॉजिटिव रहेगा। अब इस क्वेश्चन की बी पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, what is the temperature difference between the hottest and coldest place among the above. देखिए आपने अभी टेबल भी बनाई थी और इसमें देखा था कि बेंगलुरु का टेम्परेचर 22 डिग्री सेल्सियस आ रहा था, तो ये क्या हो गया? Hottest place. तो यहाँ पर हम लिखेंगे the temperature of the hottest place Bangalore equal to 22 degree Celsius और the temperature of the coldest place कौन सी है? Lahaul Spiti equal to -8 degree centigrade. तो इसका डिफरेंस हो जाएगा 22 degree Celsius minus -8 degree Celsius. Minus क्यों यहाँ पे? क्योंकि लाहौल स्पीति का टेम्परेचर ऑलरेडी नेगेटिव था, तो हम जब 22 डिग्री सेल्सियस में से माइनस करेंगे -8 डिग्री सेल्सियस को, तो आप जानते हो माइनस और माइनस क्या हो जाता है? प्लस का साइन बन जाता है। तो 22 degree Celsius plus 8 degree Celsius का आंसर क्या आएगा? 30 डिग्री सेल्सियस। यहाँ पर बच्चे गलती ये करते हैं कि वो इन दोनों टेम्परेचर को माइनस कर देते हैं और उनका आंसर आने लगता है 14, लेकिन नहीं, ये दोनों टेम्परेचर जो है वो ऐड हो जाएंगे क्योंकि एक नेगेटिव है और एक पॉजिटिव है। तो 22 डिग्री सेल्सियस में से जब हम -8 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वो सब्ट्रैक्ट ना होकर वो ऐड हो जाएगा और 30 डिग्री सेल्सियस इसका करेक्ट आंसर रहेगा। इसके बाद हम इसी का थर्ड पार्ट पे आ जाते हैं। ये सी वाले पार्ट में दिया है what is the temperature difference between the Lahaul Spiti and Srinagar. Same question है, बी जैसा है, इसमें हमको लाहौल स्पीति और श्रीनगर के टेम्परेचर में डिफरेंस फाइंड करना है।
तो टेम्परेचर ऑफ श्रीनगर क्या हो जाएगा? -2 डिग्री सेंटीग्रेड, और टेम्परेचर ऑफ लाहौल स्पीति क्या हो जाएगा? -8 डिग्री सेंटीग्रेड। हमने पहले ही टेबल बनाई थी। तो इन दोनों टेम्परेचर का हमको डिफरेंस फाइंड करना है। तो श्रीनगर पहले दिया था, तो श्रीनगर का टेम्परेचर लिखा हमने -2 डिग्री सेंटीग्रेड और माइनस करेंगे हम -8 डिग्री सेंटीग्रेड। लेकिन हम जानते हैं माइनस और माइनस क्या हो जाता है, प्लस का साइन बन जाता है, इसलिए इसका टोटल आंसर जो आएगा वो +6 डिग्री सेंटीग्रेड आएगा, क्योंकि माइनस का 2 डिग्री सेंटीग्रेड और प्लस का 8 डिग्री सेंटीग्रेड का आंसर क्या आएगा, 6 डिग्री सेंटीग्रेड। ओके, अब चलते हैं क्वेश्चन के लास्ट पार्ट पर। Can we say the temperature of Srinagar and Shimla taken together is less than the temperature at the Shimla? यानी अगर श्रीनगर और शिमला का टेम्परेचर एक साथ लें तो क्या वह शिमला के टेम्परेचर से कम होगा? तो आइए चेक करते हैं इसके लिए। इसके लिए पहले हमें श्रीनगर और शिमला के टेम्परेचर को ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि टुगेदर लिखा है क्वेश्चन में। तो श्रीनगर का टेम्परेचर है 5 डिग्री सेल्सियस प्लस शिमला का टेम्परेचर है -2 degree centigrade equal to 5 degree centigrade minus 2 degree centigrade, क्या आंसर आएगा? 3 degree centigrade. तो the temperature of Srinagar and Shimla together equal to क्या हो गया? 3 degree centigrade, but the temperature of Shimla alone equal to 5 degree centigrade. Shimla का टेम्परेचर है 5 डिग्री सेंटीग्रेड और दोनों का टेम्परेचर आया है वो 3 degree centigrade. So here 3 degree centigrade is less than 5 degree centigrade. Thus the temperature of the Srinagar and Shimla taken together is less than the temperature of Shimla. Now the temperature of Srinagar is -2 degree centigrade. Therefore it is greater than 3 degree centigrade. So it is not less than the temperature of Srinagar. इस वाले पार्ट में ये पूछा गया था कि अगर शिमला और श्रीनगर दोनों का टेम्परेचर एक साथ लिया जाए तो क्या वह शिमला के टेम्परेचर से कम होगा? तो हाँ, यहाँ पर ऐसा है, क्योंकि श्रीनगर और शिमला का टेम्परेचर एक साथ लेने पर 3 डिग्री सेंटीग्रेड आ रहा है, जो कि शिमला के 5 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर से कम है।
But the temperature of Srinagar and Shimla taken together is not less than the temperature of Srinagar.
I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कोई कन्फ्यूज़न है तो आप इस वीडियो को एक बार फिर से सुन लीजिए। I hope कि आपको समझ में ज़रूर आएगा।